इसे पचाने में के आता है हलू फ्रेंड्स आख हुक्य gün में बात करिणे है गुर के बारे में कि गुर और चीनी में गुर्ड को क्यों हच्छा वाना जाता है डेखेज दोनों ही मिठास के बहुत बदे कारक में लेकिन चीनी को वाइट पोइजन कहा जाता है क्योंकि चीनी में सिर्फ सुक्रोज अर्थात मिठास होते हैं, इसके अलावा इसमें मिनरल और विटामिन कुछ भी नहीं होता, और सुक्रोज जब पजता है तो शरीर में एनरजी लेता है, इसलिए शरीर को भी इसे पचाने में मशक्कत करने पढ़ती है, इसके उलट, गु में और क्या होता है, गुड में आइरन, कैशियम, जिंग, सेलेनियम, अलुमिनियम, पॉटैशियम, सोडियम, लीडियम, मैगनेशियम, फॉस्फोरस, निकिल, कॉपर और सारे इसेंशल वाइटमिन्स होते हैं, इसके अलावा पंदरा प्रकार के अमीनो एसेड होते हैं, औ अब तक भारत के बच्चों में आइरन डिफीशन्स य अनीमिया नहीं होती थी, क्यों नहीं होती थी, क्योंकि लोग पहले चीनी नहीं लेते थे, लोग गुड लेते थे, शक्कर लेते थे, खांड लेते थे, लेकिन ये जो फैक्टरीज वाली चीनी आते, इसको नहीं ले देखे गुड़ खाने के बहुत सारे लाब है, पहले बात गुड़ फेफडों को साफ रखता है, फेफडों की गंदिगीओं को साफ करने में गुड़ बहुत जादा फायदे मंद होता है, यहां तक कि वो लोग जो बड़ी-बड़ी फैक्ट्री में काम करते हैं जाब करता है, बहुत सारे लोगों को दूर करता है, इसके लाब गुड़ खाने से खून बढ़ता है, यह मने आपको पहले भी बता है, गुड़ खून की मात्रा को बढ़ाता है, और इसको खाना काने के बाद थोड़ी सी मात्रा में आपको सेवन करना है, दोनों समय, इसके आंकों के रोश्णी को बढ़ाता है तो अगर आप गुड का सेवन डेली करते हैं तो ये आपके लिए एक बहुत ही फायदेबंद फूड है चीनी चोड़िए और गुड का अपना ये निश्चत रूप से आप अपनी सेहत में बहुत जादा सुधार देखने को मिलेगा